अगर हम उदैपूर के बारे में डिसकस किया था राजस्तान जिला दर्शन के अंदर आपका स्वागत है दोस्तों तो उदैपूर की जो परमुख नदिया हैं अगर हम उनके बारे में बात करते हैं तो उदैपूर के अंदर एक है आयर नदी या बेड़च नदी ठीके इसका उदगम कहां से होता है गोगुंदा की जो पहाड़ी है दोस्तों वहां से आयर नदी या बेड़च नदी है उसका उद्गम होता है और समापन जो है वो बिगोद भिलवाडा के अंदर होता है दोस्तो पानी उदे सागर जील में जाता है यहाँ पर एक सभ्यता विक्सित हुई थी आहर सभ्यता तो दोस्तो मैंने नोट सी इस तरीके से बनाए है कि आपको एक ही वार में जो है डिरेक्ट अगर हम बात करें तो नदी कौन सी है आयर नदी या बेड़त नदी के नाम से हम जानते हैं उद्गम कहां से है गोगुंदा की पहाडियों से इसका उद्गम होता है और समापन कहां पे होता है बिगोद भिलवाडा के अंदर इसका समापन होता है पानी कहां से मिलता है तो उदेशागर जो जील है जो महराना उदेशिंग के द्वारा इसका निर्मान करवाया गया था उदेशागर जील से हमें पानी मिलता है और सब्व्यता कौन सी है यहाँ पे आहर सब्व्यता जो है वो विक्सित हुई थी चितोडगड बेड़च नदी के किनारे पे ही बसा हु अब हम बात करते हैं सोम नदी सोम नदी का उद्गम बिच्छा मेड़ा की पहाड़ी से होता है दोस्तों यहाँ पे एक बांद बनावा है सोम कागदर बांद सोम कागदर बांद यहाँ पे बनावा है सोम नदी पर सोम नदी सोम नदी का उद्गम कहां से होता है बिच्छा मेडा की पहाडी से सोम नदी का उद्गम होता है और आहड या आयर नदी का उद्गम गोगुंदा की पहाडीयों से होता है याद अखना ये चीज़ ठीक है साबरमती नदी उदैपूर में अरावली की पहाड़ी से इसका उद्गम होता है कौन सा साबरमती नदी जो है उदैपूर में अरावली की पहाड़ी से इसका उद्गम होता है समापन जो है खंबात की खाड़ी गुजरात के अंदर है समापन कहाँ पे है खंबात की खाड़ी गुजरात के अंदर तो दोस्तो अभी मैंने आपको जो उदैपूर की परमुख नदिया है उनके बारे में बताया पहला क्या है आयर या बेड़च नदी ये इसका उदगम गोगुंदा की पहाड़ियों से होता है दोस्तो समापन जो वो है आहड सब्यता ठीके आहड सब्यता उदैपूर में आयर नदी या बेड़च नदी के किनारे पे विक्सित हुई थी और चितोड़गड जो है वो बेड़च नदी के किनारे पे बसा हुआ है जैसे कोटा क्या है चंबल नदी के किनारे पे बसा हुआ है वैसे ही चितो जो है वो बेड़च नदी के किनारे पे बसा हुआ है मित्रो अब हम दूसरी नदी जो है सोम नदी उसके उपर बात करें तो यह बेड़च नदी के किनारे पे बसा हुआ है विच्छा मेड़ा की पहाड़ी से इसका उद्गम होता है सोम नदी का उद्गम विच्छा मेड़ा की जो पहाडी है वहां से होता है और बांध कौन सा है सोम कागदर बांध है बांध कौन सा है सोम कागदर बांध साबर मती नदी उदैपूर की अरावली की पहाड़ियों से साबर मती नदी का उद्गम होता है और समापन कहां पे खंबात की खाड़ी गुजरात में इसका समा प्रापन होता है, खनीज, खनीज कौन-कौन से मिलते हैं, अब उदैपूर जो जीला है दोस्तों, वहां से हमें कौन-कौन से खनीज प्राप्त हो रहे हैं, तो यहां से हमें सीशाव और जस्ता, सीशा जस्ता एवम चांदी, उदैपूर में प्रमूख है दोस्तों, जावर क खान मिली थी हमें यहां पे ठीके सीशा जस्ता और चांदी को जुडवा खनीज कहते हैं ठीके या गैलीनों भी कहा जाता है दोस्तों तो हमें जो है जावर की खान मिली थी राणा लाखा के काल में आपको यह याद होगा उदैपूर में हमें जावर की खान राणा लाखा के काल में यहां पर शीसा, जस्ता एवंचांदी उद्धैपूर के अंदर है दोस्तों ठीक है इसे हम जुडवा- खनीज भी कहते हैं या गैलीनों भी कहते हैं जो शीसा जस्ता और चांदी है इसे जुडवा- खनीज भी कहा जाता है एक्जाम के अंदर आपसे ये क्युशन भी पूछ सकते हैं दोस्तों की जुड़वा खनीच किसे कहते हैं तो सीशा जस्ता और चोचांदी है ये जुड़वा खनीच भी कहलाते हैं या इसे गैलीनों भी कहते हैं यह हमें कहां से मिलता है उदैपूर में जावर में जावर की खान ठीक है पन्ना काला गुमान एवं एंड देवपूरा जो पन्ना है वो हमें काला गुमान और देवपूरा से मिलता है घीया पत्थर देवपूरा सालोज और नाथ्रा की पाल से हमें घीया पत्थर मिलता है द जिसे हम जुडवा खनीज कहते हैं जावर में खान मिलीती हमें राना लाखा के काल में ठीके उसके बाद पन्ना तो पन्ना हमें काला गुमान एंड देवपूरा स्थान पे प्राप्थ होता है घिया पत्थर देवपूरा सालोज में और नाथ्रा की पाल से हमें प्राप्थ ह राज महल, सीटी पैलेज, पिछोला जील के किनारे बने भव्य महल, जी ने इतिहास कार फर्यूक स्थान ने राजस्थान के विंडसर महलों की संग्या दी है, मानक महल, मोती महल और प्रताफ़क्ष आदी यहां के प्रसीद है। दोस्तो, राज महल है या सिटी पैलेस कह सकते हैं, यह उदैपूर में इस्तित है, पिछोला जील के किनारे पर बना हुआ है, ठीके, अब हम उदैपूर के जो प्रमुक इस्थल है, उसके बारे में अगर हम डिस्कस करें, तो हमने सबसे पहले देखा राज महल या सिटी पैल ठीके भव्य महल है जिने इतिहासकार फर्यूक सर्ण ने किसकी राजस्तान के विंडसर महलों की संग्या दी गई है दोस्तों तो दोस्तों क्युशन ये पूछ सकते हैं आपको कि राजस्तान के विंडसर महल किस जीले में है तो आप बोलोगे कि यह हैं जो महल है वो उदैपूर जीले में है, फिर आपसे ये पूछ सकते हैं कि उदैपूर में जो राज महल या सीटी पैलेस है उसको उन महलों को राजस्तान के विंडसर महलों की संग्या किसने दी है तो इतिहासकार फ्र्यूक्षन ने इन महलों को राजस्तान के विंडसर महलों की संग्या दी है तो इस तरह से कुशन पूछ सकते हैं और ये कहां पे इस्तित है ये है पिछोला जील के किनारे पे विक्सित है पिछोला जो जील है दोस्तों उसके किनारे पे विक्सित है यह भव्य महल ठीक है आगे चलो सहलियों की बाड़ी सहलियों की बाड़ी का निर्मान किसने करवाया महाराना संगराम सिंग दित्य के ध्वारा सहलियों की बाड़ी का निर्मान करवाया गया था और पून निर्मान जो है वो फते सिंग ने करवाया था राजकुमारिया अपने सहलियों के साथ में मनोरंजन के लिए यहाँ पे आती थी सहलियों की बाड़ी का निर्मान महाराना संग्राम सिंग दित्यने करवाया है किसने महाराणा संग्राम सिंग दित्य ने और इसका पूर्ण निर्मान फते सिंग के द्वारा करवाया गया राजकुमार्या यहाँ पे अपनी सहलियों के साथ मनोरंजन के लिए आती थी ये सहलियों की बाड़ी कहां पे स्तित है उदैपूर में निर्मान, महाराणा, संग्राम सिंग, दित्य ने और पूर्ण निर्मान, फतेय सिंग ने उदैपूर के अभ्यारण्य, अब चलो ये कंप्लीट होगे, एक बर मैं आपको रिव्यू कराता हूँ उदैपूर के जो दर्शन ये स्थल है, उसके अंदर सबसे पहला है, राज महल या सिटी पैलेज, ये कहां पे है, पिछोला जील के किनारे पे बना हुआ है, ठीके, ये इतने भव्य सुन्दर महल है, कि जो इतिहासकार थे हमारे फ्यूक्षन, उन्होंने इसे राजस्तान के विंड सर महलो की संग्या दी है, एक है सहलियों की बाड़ी, सहलियों की बाड़ी का निर्मान संग्राम सिंग दित्य ने करवाया था, पूर्ण निर्मान फते सिंग ने कराया है, यहाँ पे जो राजकुमार्या होती है, वो अपनी सहलियों के साथ मनोरंजन के लिए आती ह अब पहला है यहाँ पे अभ्यारण्या के अंदर फुलवाड़ी की नाल इसमें मांसी वाकल शूरंग है दोस्तों सजनगड अभ्यारण्या ठीके उसके अतकुंबल गड़ अभ्यारण्या जैसम्बंद अभ्यारण्या गुरु गोविंध सिंग चत्टान बाग जापानी राजस्तान में सरवादिक अभ्यारन्य आपको उद्यपूर जीले में ही मिलते हैं तो दोस्तों क्या है उद्यपूर के अभ्यारन्य के अगर हम बात करें तो फुलवाडी की नाल अभ्यारन्य सज्जनगड अभ्यारन कुंभलगड अभ्यारन जैसंबंद अभ्यारन गुरु तो वो जीला कौन सा होगा उदेपूर, तो एक्जाम में कुछ इसे पूछ सकते हैं, कि सबसे ज़्यादा अभ्यारन्य कहां पे है, तो आप बोलोगे उदेपूर, फिर आप से ये पूछ लिया जाए कि सज्जणगड़ा कहां पे इस्तित है तो यहां है उद्यपूर के अंदर फुलवाडी की नाल, सज्जनगड, कुम्भलगड, जैसंबंद उसके बाद है गुरु गोविन सिंग्चटान बाग, जापानी उद्दान और भामा साही उद्दान यह सब कहां पे है दोस्तो उद्यपूर में इस्तित है अब कुछ important fact की अगर हम बात करते हैं तो इसमें है चित्रकला का एक संसाधन है यहां पे जो सरस्वती भंडार है वो उद्यपूर में है चित्रकला का एक संसधान कौन सा है सरस्वती भंडार उद्यपूर में इस्तित है राजस्तान शाहित्य अकादमी यह भी उद्यपूर में 1958 में बना था उसके बाद है सरवादिक हल्दी का उत्पादन जाडोल के अंदर होता है सरवादिक हल्दी का उत्पादन हम अब उद्यपूर के कुछ important fact देख रहे हैं तो हमने सबसे पहले देखा कि चित्रकला का जो संस्थान है स्रस्वती भंडार वो कहां विपेस्तित है वो उद्यपूर में इस्तित है राजस्तान साहित्य अकादमी कहां पेस्तित है यह भी उद्यपूर में है सरवादिक हल्दी का उत्पादन जाडोल में हो रहा है देश का प्रत्थम दुग्द विज्ञान विश्व विद्याले कहां पेस्तित है उद्यपूर में देश का प्रत्थम देश का प्रत्थम दुग्द विज्ञान विश्व विद्याले देश का प् भंडार ये उदैपूर में इस्तित है उसके बाद राजस्तान साहित्य अकादमी उदैपूर में 1958 में विक्सित किया गया सरवादिक हल्दी का उत्पादन कहां पे हो रहा है जाडोल में हो रहा है देश का प्रत्थम दुग्द विज्ञान विश्व विद्याले भी यहां प उदैपूर के प्रमुख मेले कौन-कौन से हैं उनके उपर थोड़ा सा डिसकस करेंगे तो महरना प्रताप की जैनती पहला पॉइंट है महरना प्रताप की जैनती हल्दी घाटी रासंबंद और चावंड उदैपूर के अंदर महरना प्रताप की जैनती है वो दो जगे मना जाती है हल्दी घटी जो की हिराज संबंद में है और चावंड उधैपूर में इस्तित है महना परताप का जनम 9 मई 1540 के अंदर हुआ था दोस्तों और सासक बने थे 1 मार्च 1922 में ठीके इनकी मृत्यू कब हुई थी दोस्तों 19 जनवरी 1500 सित्याण में के अंदर तो इनका जनम कब हुआ है दोस्तों 9 मई 1540 के अंदर इनका जनम हुआ है महार्णा परताप की जैनती 9 मई 1540 लेकिन उस दिन डेट थी जेश्ट शुकलत तृत्या तो हम महार्णा परताप की जैनती जेश्ट शुकलत तृत्या को मनाते हैं और कहां पे हल्दी घाटी जो की र यहाँ पे महाना परताप की जैनती मनाई जाती है और कब जेश्ट सुकल तृत्या को कब मनाई जाती है जेश्ट सुकल तृत्या को रिसब देव का मेला रिसब देव जी का जो मेला है वो धुलेव गाउं कोयल नदी के किनारे पे इस्तित है वहाँ पे लगता है विक्रमा द ग्राम में है 21 से 31 दिसंबर तक भड़ा जाता है मेवार महोचसव अप्रेल महा में परेटन विवाग द्वारा आयोजित है इंपोर्टेंट है स्टार बना लिजी इसके अंदर आप मेवार महोचसव कब अप्रेल महा में बढ़ा जाता है और यहां परेटन विवाग द्वार आयोजित होता है घिंगा गोर मेला वैसाक किष्ण तृत्या को तो हमने उदैपूर के परमुख मेले के उपर डिसकस किया इसमें सबसे बड़ा और इंपोर्टेंट मेला है महाना प्रताप की जैन्ती महाना प्रताप की जैन्ती हल्दी घाटी जो की राज समन में स्तिते वहा महाना प्रताप का जन्म 9 मई 1540 को हुआ था लेकिन तीथी के अनुसार जेश्ट सुकलत तृत्या थी उस दिन तो जेश्ट सुकलत तृत्या के दिन महावीर महाना प्रताप की जैन्ती मनाई जाती है रिसव देव जी का मेला धुलेव गाउं कोयल नदी के किनारे पे मनाया जाता है फिर यहाँ पे लगता है सिल्प ग्राम का मेला जो की सिल्प ग्राम में लगता है 21 से 31 दिसंबर तक भरा जाता है मेवार महोत्सव अप्रेल महा में पर्यटन विवाग द्वारा भरा आयोजित होता है घिंगा गोर मेला वेसाख कृष्ण तृत्या को आयोजित होत है दोस्तों तो यह सब है दोस्तों उदैपूर के बारे में हमने एक जो है ओवर्व्यू दिखा है सारी चीजे हमने यहां पर पढ़ ली है हमें एकदम अच्छे से सारी चीजे याद भी हो गई है एक कोई क्रिव्यू करायता हूं पूरा उदैपूर का जिससे आपको चीजे अच्छे से याद हो जाए उदैपूर की स्थापना महराना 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 उदैपूर सहर की स्थापना की थी दोस्तो उद्यपूर के उपनाम कौन-कौन से हैं इसको हम पुर्व का वैनिस, राजस्तान का कस्मीर, सैलानियो का सहर, फाउंटेन वा माउंटेन सिटी, सितारो का सहर, जीलो की नगरी और भारत का वियाना कहते हैं दोस्तो तो दोस्तो अगर आपको म अच्छी लग रही है मेरा यह प्रयास अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को मेरे को मोटिवेट करते रहें मेरे को आपका सपोर्ट चाहिए दोस्तों तभी मैं आपको इससे भी अच्छे अच्छे वीडियो ब आपको एक दम फ्री के अंदर एज्यूकेशन मिले और पूरा डिटेल के अंदर सारी चीजे समझाए जाए आपको ठीक है इंपोर्टेंट फेक्ट की अगर हम बात करें तो गुजरात से सरवाधिक सीमा उदैपूर की लगती है सरवाधिक अंतराष्टिय सीमा बनाने वाल है राजस्तान का सबसे प्राचीन रियासत कौनसी है मेवाड है तो ये तीन इंपोर्टेंट फेक्ट है गुजरात से सरवाधिक सीमा उदैपूर की लग रही है सरवाधिक अंतराष्टिय सीमा बनाने वाला यहां संबाग है राजस्तान की सबसे प्राचीन रियासत कौनसी है मेवाड है अब सभ्यताओं के अगर हम बात करें उद्यपूर में जो विक्सित सभ्यताई हैं वो है आहर सभ्यता बाला थल सभ्यता धोली मग्रा सभ्यता इस्वगोल सभ्यता और जाडोल सब्यता ठीके ये सारी सब्यता कहां पे विक्सित हुई है उदैपूर के अंदर उसके बाद हम भोगौलिक नाम के उपर अगर हम बात करते हैं तो भोराट का पठार उदैपूर के कुंभल गड़ व गोगुंदा के मध्या का पठारी भाग है दोस्तों भोराट का पठार कहा पे स्तित है उदयपूर के कुम्भलगड वह गोगुंदा के मध्यका जो पठार है उसे हम भौराट का पठार कहते हैं भौराट का पठार उचाई में तीसरे नंबर पर आता है लसाडिया का पठार उदैपूर में जय संबन्द के आगे जो कटा फटा भाग है उसे लसाडिया का पठार कहते है गिर्वा उदैपूर जो है गिर्वा किसे कहते हैं दोस्तों इंपोर्टेट है बहुत वार पूछा जाता है उदैपूर जो है वो चारों तरफ से पहाडियो कि घीरा होने के कारण इसकी आक्रती तस्तरी नुमा यानि कि पलीट के तरह इसकी आक्रती है इसलिए इसे इस्थानिय भासा में गिर्वा कहते है देश हरो, उद्यपूर में जर्गा और रागा की पहाड़ियों के बीच का जो हरा भरा इस्थान है, उसे देश हरो कहते हैं, मगरा उद्यपूर का उत्री पस्रीमी परवत्य भाग मंदारा कहलाता है, प्राचीन नाम जो है, इसका सीवी, मेदपाड और प्रियागवाट है, ठीके, सीवी है, मेदवाड है और प्रियागवाड है, इन प्राचीन नामों से हम जानते हैं, तो मगरा कहाँ पे है, उद्यपूर का उत्री पस्रीमी जो परवत्य भाग है, वो मगरा कहलाता है, और उद्यपूर के अगर हम प्राचीन नाम की बात करते हैं, तो वो है सीव मेदपाट और प्रियागवाट ये उद्यपूर के प्राचीन नाम है दोस्तों किलियर है आपको तो हमने क्या-क्या देखा कि यहाँ पे बहुराट का पठार है जो उद्यपूर के कुम्भल गड़ वो गोगुंदा के मध्या इस्तित है उसे हम बहुराट का पठार कहते है ठ तो वहाँ पे हमें कुछ कटी फटे पहाडियां या कटे फटे भाग मिलते हैं जिसे हम लासरिया का पठार कहते हैं गिर्वा उद्यपूर के चारों तरफ क्या है दोस्तों पहाडों से घीरावा है और ऐसे आकरती बना रखी है कि तस्तरी नुमा दिखता है वो ठीके तो इस तस्तरी नुमा आकरती जो दिखती है इसे ही पूरे इस्थाने बासा में गिर्वा कहा जाता है दोस्तों देश हरों उद्यपूर में जर्गा वरागा की पहाडियों के बीच का जो छेत्र हरा भरा रहता है हमेशा उसे देश हरों कहते हैं मगरा उद्यपूर का उत्री पस्सिमी परवत्य भाग मगरा कहलाता है प्राचीन नाम उद्यपूर के सीवी मेदपाट और प्रियागवाट है उद्यपूर जिले के परमुक मंदीर कौन कौन से है दोस्तों जगत अंबिका मंदीर जगत ग्राम उद्यपूर के अंदर जगत अंबिका मंदीर कहां पे है ज तो जगत अंबिका का जो मंदीर है, उसे मेवार का खजुराओ कहते हैं, सैली, परतिहार कालिन और महामारू सैली के अंदर यहां निर्मित है, परतिहार कालिन और महा मारू सैली के अंदर निर्मित है मूर्तिया, देव पाल और यक्ष की तथा किनरों की मूर्तिया यहाँ पर पाई जाती है मित्रो ठीके उसके बाद नर्त्य गणपती की यहाँ पर प्रतिमा आपको देखने को मिलेगी तो यह जगत अंबिका मंदीर जगत ग्राम उदैपूर में इस्तित हैं अंबिका माता का मंदीर उदैपूर में महारना रासिंग के द्वारा निर्मित कराया गया था अब एक मंदीर है, important है देखो, विषनू भगवान को समरपिर्थ है जगदीश मंदीर जगनात मंदीर पचास खंबो में बना मंदीर सोपन संस्कृति का बंदीर और सपनों में बना मंदीर यह भगवान विश्णू को समर्पिर्थ है दोस्तो जगदीश चौक उदैपूर के अंदर इस्तित है इसमें एक प्रसस्ती है जगनात राय प्रसस्ती जिसका निर्मान किर्शन भट के द्वारा कराया गया था और जगत राय प्रथम ने इसमें जो है लिखवाया था दोस्तो वास्तुकार अर्जुन भाना मुकुंद अर्जुन भाना और मुकुंद जो है वो वास्तुकार थे इसके और 1679 में औरंग जेब द्वारा खंडित कर दिया गया था उसके बाद धाय मंदीर या नोजू मंदीर या जगत सिंग प्रथम ने बनाए थे आहड के जैन मंदीर खंडित अवस्ता में मिले हैं बारवी सदी में निर्मित थे जैन आचारिय जग चंद ने बारा वर्सों तक यहां पे तप किया था इसलिए रावल जेत् दी दी थी दोस्तों अमर सिंग प्रथम ने इसी संस्थान पर सन्यास लिया था मेवाड के सिसोध्या वंस का सासनिस्तल जो है वो यहीं है दोस्तों महासत्या क्या है महासत्यों का टीला तो बागोड भिलवाडा के अंदर महासत्यों का टीला हमें देखने को मिल सकता है ठी तो ये दो है मेवाड के सिसोधिया वंस का समसानिस्तल तो वो समसानिस्तल क्या है दोस्तों महासत्य कहलाता है महासत्यों का टीला हमें बागोड सब्यता जो की भिलवाडा में इस्तित्य वहां से मिला था एक लिंग नाथ जी का मंदीर कैलासपूरी गाउं उदैपूर में बप्पा रावल या काल भोजनेस का निर्मान कराया था लकूलिस या पासुपात संप्रदाय का यहां मंदीर बना हुआ है उसके बाद राजस्तान के भगवान शिव का सबसे बड़ा मंदीर है यहां दोस् स्थित है बगवान आदिनाथ रिसव देव को समर्पिर्थ है मूर्ति पर केशर केशर चड़ाई जाती है दोस्तों और भील जंजाती इन्हें काला बावजी के रुप में पूझते हैं ठीक है तो भील जंजाती जो है वो काला बावजी के रुप में पूझती है दोस्तों कर दिया निर्मान जो है काल भोज ने ने किया है वप्पा-रावल ने भी अ किया है ठीके निर्मान कालबोज या वपपा रावल के द्वारा कराया गया था। यह दोनों एक इंसान है इनको उपादी दी गई थी ती बपा रावल की दोस्तों ठीके दिवार्ट छतों पर भारत या रामायन की चित्र चित्रित किये गए हैं दोस्तों यह याद दखना दिवार और छतों पर जो है महा भारत के जो या रामायन की चित्र चित्रित किये गए कहाँ पर सास बहू का मंदीर या सहस्त्रबहु मंदीर के अंदर, गोशन बावडी, बावजी का मंदीर कातन वाड़ा गाओ उदयपूर में यहां इस्तित है और पत्थर के बैल यहां पे चड़ाई जाती है मचेंद्र नाथ मंदिर उदयपूर में भगवान श्रीकृष्ण का मंधीर है अन्य नाम सांजियों के लिए प्रसीद है और सांजी मंदिर वी यहां का प्रसीद है दोस्तों तो मचेंदर नात मंदीर कहां पर उदैपूर में भगवान कृष्ण का मंदीर है और यह सांजियों के लिए प्रसीद है उसके बोहरा गने इस मंदीर उदैपूर में इस्तित है निर्मान महाराना राज सिंग ने करवाया था जावर की खान जावर की अंदर हमें जावर प्रसस्ती मिली है रमाबाई को वागिस्वरी की उपादी गई है दोस्तों और निर्मान भी इसका रमाबाई के द्वारा कराए गया था तो हमें जावर के अंदर विश्नु मंदीर प्राप्त हुआ है जावर कहां पे है उदैपुर में जावर की प्रसस् वागिस्वरी क्युपादी दी गई है निर्मान रमा बाई के ने कराया था इसका दोस्तो विश्णु भगवान को समर्पिर्थ है और वास्तुकार कौन है इस्वर है वास्तुकार कौन है इस्वर जैसंबंद जील जैसंबंद जील का निर्मान महारणा जैसिंग ने देश न है दोस्तो ठीक है फते सागर जील उदैपुर में इसका निर्मान जै सिंग ने पूर्ण निर्मान फते सिंग ने ठीक है पिछोला जील का निर्मान किसने कराया है बिच्छु मार बिच्छु मार और चीडी मार बंजारे ने अपने बैलो की स्मृति में राणा लाखा के समय क इसलिए उद्यपूर को जीलो की नगरी या फाउंटेन वाउंटेन सीटी कहते हैं परमुख नदियां आयड व बेडस नदी यह आयड व बेडस नदी कहां पर है उद्यपूर में गोगुंदा के पहाडियों से इसका उद्गम होता है समापन विगोध भिलवाडा के अंदर ह सब्ब्यता कमची है आहर सब्ब्यता कि ठीक है आहर सब्ब्यता यहां पर विक्सित हुई चितवर्डगर्ड गर्ड बेडस नदी किनारे पर बसा हुआ है साबर्मती उद्यपूर के अरावली की पहाड़ियों में है और समापन इसका खंबात की खाड़ी गुजरात में होता है खनीज सीशा जस्ता खनीज हमें मिलता है उद्यपूर से इसे जुडवा खनीज या गैलीनो खनीज भी कहते हैं राज महल सीटी पैलेस पिछोला जील के किनारे पे विक्सित है फर्यूक जन्ने राजस्तान के विंड सर महलो की संग्या दी है सहलियो की बाड़ी संगराम सिंग दित्या ने इसका निर्मान कराया है जुराज कुमारियां है अपने सहलियो के साथ में यहां मनुरंजन के लिए आती थी अभ्यारन की बात करें तो फुलवाडी की नाल, सजनगर्ड अभ्यारनिय, कुम्बलगर्ड अभ्यारनिय, जैचंबंद अभ्यारन, गुरु गोविन सिंग चट्टान बाग, यह यहाँ पर है दोस्तो। प्रथम मार्सल आठ उदैपूर के अंदर, पर्मुक मेले में पहला मेला आता है महारना परताप की जैनती जेश्ट सुकलत तृत्या को मनाई जाती है, 9 मई 1540 के अंदर महारना परताप का जनम हुआ था, रिसव देव जी का जनम, रिसव देव जी का मेला धुलेव गाओं को लदी किनारे उदैपूर में भरता है, सिल्प ग्राम का मेला सिल्प ग्राम में 21-31 दिसंबर तक मेवार महुत्सव पर्यटन विवाग द्वारा आयोजित होता है, अप्रेल महा के अंदर, मेवार महुत्सव पर्यटन विवाग द्वारा अप्रेल महा के अंदर, उसके समझ में आ गया होगा रिवीजन भी करा दिया है मैंने पार्ट वन का भी इसी वीडियो के दौरान अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा मित्रो थैंक यू हेव नाइस डे बाबाई